फिल्म की स्टार्टिंग बहुत ही मज़ेदार तरीके से होती है, जिसमें फन भी है और कटाक्ष भी। फिल्म का नाम है छतरी वाली, यानी सेक्स एजुकेशन बेस्ड मूवीज़ है, जिसमें आपको कॉमेडी भी देखने को मिलेगी और सीरियसनेस भी। फिल्म की कहानी एक केमिस्ट्री टीचर की है जो कि घर में ट्यूशन पढ़ाती है, लेकिन उसके पास कोई प्रॉपर जॉब नहीं है। तब उसे कॉन्डम क्वालिटी चेकर की जॉब ऑफर होती है, जिसमें सैलरी पचास हज़ार की होती है। तो वह उसे एक्सेप्ट कर लेती है और जॉब करने लगती है, लेकिन घर में किसी को नहीं बताती। इसी दौरान उसको एक लड़के से प्यार हो जाता है, तो वो प्यार कब शादी में तब्दील हो जाता है और उसके बाद सिलसिला आगे बढ़ते चला जाता है, कहानी बढ़ते चला जाता है, लेकिन वो अपने ससुराल वालों को भी कुछ नहीं बताती है। उसके बाद उसके जो घर में है भाभी का वो तबीयत एक दिन ख़राब होता है। उसके बाद से ही ये फिल्म एक ट्विस्ट ले लेती है और ये कॉमेडी से कब सीरियस में बदल जाती है। पूरी तरह से ये फिल्म धीरे धीरे अच्छी चलते लग चलने लगती है, लेकिन इसी बीच उस लड़की का भांडा फूट जाता है। तो उसके बाद क्या होता है इस पूरी कहानी में आपको ये देखने को मिलेगा। और ये कहानी पूरी तरह से एक पूरे जो समाज में सेक्स टैबू है, यूथ सेक्स एजुकेशन पे पूरी बेस्ड है और ये लड़की उसी के लिए लड़ती है। और पूरी तरह से ये फिल्म आपको एक बहुत ही मज़ेदार तरीके से इंटरटेन और एजुकेट ज़रूर करेगी। इस फिल्म में बहुत बढ़िया बढ़िया डायलॉग्स भी है, जैसे डोरी है या आईटी का एंट्रेंस क्रैक ही नहीं हो रहा है, इस तरह के डायलॉग्स भी हैं। इसमें स्क्रीन प्ले जो इसका मेन पॉइंट है, इसका स्क्रीन प्ले जो स्टार्टिंग में बहुत ही अच्छा है, जो पूरी अच्छी तरह से फिल्म का पेस आराम से ले जाता है, डायलॉग्स बढ़िया है, टाइटल सॉन्ग जो है छतरी
टेढ़ों को भी सीधा कर दे।
ओए ओए अंकल जी बड़ा नींबू तैयार रखना आ रही हूँ।
वाली वो भी बहुत ही बढ़िया है। और इसमें यह भी बताया गया है कि एग्ज़ाम में दो मार्क्स के रिप्रोडक्शन पूछे जाते हैं चैप्टर के, और वो भी ऑप्शनल होते हैं, लेकिन लेकिन डाइजेस्टिव सिस्टम के जो होते हैं सवाल वो दस मार्क्स के पूछे जाते हैं।
नींबू शिकंजी पीनी है क्या?
ये इसमें थोड़ा एजुकेशन भी दिखाया गया है। और इससे पहले chhatriwali sex education based movies इससे पहले भी दो आ चुकी हैं, जो है जनहित में जारी नुसरत भरूचा की, और हेलमेट है जो कि अपार शक्ति खुराना की फिल्म थी। अपार शक्ति खुराना की फिल्म हेलमेट ये ये बिजनेस बेस्ड मूवी थी और बिजनेस के रिलेटेड थी। और ये जनहित में जारी ये भी कुछ इसी तरह से मिलता जुलता फिल्म था छतरी वाली से रिलेटेड। और ये फिल्म भी आप देख सकते हैं वन टाइम वॉचेबल है, लेकिन क्लाइमैक्स इसका मात कहीं ना कहीं खा जाता है। क्लाइमैक्स उतना इम्पैक्ट नहीं दे पाता है जितना इस फिल्म को शुरू में बिल्ड किया गया था पूरी स्टोरी को। बस यही इसका नेगेटिव पॉइंट है कि क्लाइमैक्स इसका मात खा जाता है और इम्पैक्टफुल स्टोरी जो बोलना चाहती है वो इम्पैक्टफुल तरीके से नहीं बोल पाती है। वैसे ऑल ओवर the film बहुत बढ़िया है, आप देख सकते हैं, वन टाइम वॉचेबल है। Screen play, comedy, seriousness, dialogue सब कुछ बढ़िया है। एक्टिंग लेवल भी बहुत ही बढ़िया है। एक्टिंग तो रकुल प्रीत की भी बहुत ही बढ़िया लगी है। यहाँ पे सभी की एक्टिंग बहुत मज़ेदार लगी है। आप ये फिल्म को वन टाइम वॉचेबल ज़रूर देख सकते हैं। Zee5 पर आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आज 20 जनवरी को रिलीज़ हो चुका है। रात के 12 बजे से ये रिलीज़ हो गया था, तो मैंने अभी सुबह सुबह देख के इसका रिव्यू कर लिया है। आप भी इसे देख सकते हैं Zee5 पे। ऐसे ही मूवी और वेब सीरीज़ का रिव्यू देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें।